पूरी दुनिया कोरोना वायरस से लड़ रही है। चीन के वुहान से शुरू हुआ कोरोना वायरस के संक्रमण से पूरी दुनिया त्रस्त है। भारत में भी 200 से ज़्यादा मामले कोरोना के संक्रमण के देखे गए हैं। आज हमारे साथ bhagalpur के एसआई फारूक सर हैं, जो ईएनटी विशेषज्ञ हैं, और इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि जो नॉर्मल सर्दी बुखार खांसी होती है और जो कोरोना से संक्रमित लोग होते हैं उनमें क्या डिफरेंट है, अंतर क्या है। सर, सबसे पहले तो SILKTV में आपका स्वागत है।
आ, बहुत बहुत धन्यवाद SILKTV को और आप सब लोगों को आमंत्रित करने के लिए, इसके बारे में कुछ भी बोलने के लिए, कोरोना वायरस के बारे में, चूँकि एक हॉट टॉपिक ऑफ डिस्कशन है सिंस लास्ट डेढ़ दो महीने से, और हम सब लोग, अब मुझे लगता है गांव में भी अब सब लोग इसको बहुत अच्छी तरह जान गए कि कोरोना वायरस नाम की कोई नई बीमारी आई है और इसके बारे में सबको जानकारी होनी आवश्यक है कि कितना संक्रामक है और क्या हो सकता है इसके संक्रमित होने के बाद।
डॉक्टर साहब, आपसे हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि नॉर्मल जो सर्दी जुकाम खांसी है और जो कोरोना, कोरोना से संक्रमित व्यक्ति हैं उनको जो सर्दी खांसी बुखार या जो लक्षण होते हैं वो तो उनमें अंतर कैसे पता चलेगा कि ये इसमें डिफरेंट क्या है?
सर देखिए, नॉर्मल सर्दी खांसी बुखार जो है तीन चार लक्षण होते हैं। मैं बारी बारी से इसको आपके समक्ष रखूंगा ताकि ये हम लोग भली भांति डिफ्रेंशिएट कर पाएँ या अलग कर पाएँ कि ये व्यक्ति कोरोना वायरस से पीड़ित हो सकता है या ये एक सामान्य सर्दी ज़ुकाम से पीड़ित है। एक तो होती है सूखी खांसी, ठीक है, सूखी खांसी हो रखी है <coughs> ये सूखी खांसी है, इसका मतलब है कि ये एलर्जिक खांसी है सर। अपना जो वातावरण में प्रदूषण है उसके कारण ये खांसी हो रही है। तो अगर खांसी है सूखी तो इससे घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर सूखी खांसी के साथ साथ नाक भी बह रही है, छींकें भी आ रही हैं, तो ये भी एक एलर्जी या पॉल्यूशन के खांसी का थोड़ा सा एडवांस्ड रूप कह सकते हैं, मगर ये कोरोना वायरस का लक्षण कतई नहीं है। अब अपने को कोरोना वायरस के बारे में कब चिंता करनी चाहिए? अगर नॉर्मल सर्दी खांसी छींकों के साथ अगर हाई फीवर आ रहा है, हाई ग्रेड फीवर, फीवर एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है सर। मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि सर्दी खांसी और high fever plus bone pain, तो एक ये सस्पिशन अपने दिमाग में चिकित्सक या मरीज दोनों के दिमाग में आना चाहिए कि it may be due to corona virus. ये सिम्टम हो सकते हैं कि सर्दी खांसी और साथ में तेज़ बुखार, साथ में जोड़ों का दर्द, तो अपने को ये मन में आनी चाहिए कि हाँ ये कोरोना वायरस हो सकता है।
सर, एक छोटा सा क्वेश्चन है कि कैसे फैल रहा है कोरोना वायरस और इससे कैसे पता चल जाएगा कि नहीं व्यक्ति कोरोना से संक्रमित है सडनली?
ये बहुत अच्छा सवाल किया आपने कि कैसे ये फैल रहा है। बहुत भ्रांति लोगों के बीच में फैली हुई है कि ये सैनिटाइज़र के दाम अनाप शनाप हो रहे हैं या मास्क पचास का मास्क पाँच सौ रुपये में बिक रहा है, ये N ninety ninety five mask लगाना है, ये फलना मास्क लगाना है।
सर मास्क का रोल है, ज़रूर है, मगर इतना भी नहीं कि हम लोग इसको कहाँ से कहाँ लेके जा रहे हैं। देखिए, ये फैलता है बेसिकली ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से। ड्रॉपलेट मतलब जैसे अपन छींक रहे हैं, है ना, छींक रहे हैं तो माइक्रो पार्टिकल्स जो अपने कफ में या अपने थूक में, सलाइवा में माइक्रो पार्टिकल्स होते हैं, वो वातावरण में फैलते हैं। जैसे जैसे <coughs> ऐसे अपन छींके अगर, तो हाथ में लिया, हाथ अपना पोंछ लिया। अब क्या हाथ में अगर कोई कोरोना वायरस से संक्रमित मरीज है तो उसके हाथ में तो कीटाणु आ गए।
जी।
अब मैं आपसे अगर हैंडशेक करूंगा तो ये हो सकता है कि आपको भी संक्रमित कर दे। तो एक जो चीज़, एक इम्पोर्टेंट मैसेज इस चैनल के माध्यम से मैं आप नॉर्मल जन जन में पहुंचाना चाहूँगा कि खांसने का सर एक बड़ा आसान सा और बहुत अच्छा तरीका है जिससे आप खुद भी बचे रहेंगे, आपके परिवार और आपका समाज भी बचा रहे। जब भी अपने को खांसी आए तो हाथ नहीं लगाना है सर, <coughs> इस तरह से हाथ ढक के खांसना है। शर्ट रहती है, मैंने तो हाफ स्लीव पहन रखी है, नॉर्मली लोग फुल पहनते हैं, उसमें आएगा शर्ट जाकर अपन चेंज कर लेंगे।
ये अच्छा तरीका सर।
हाँ, ये सर बहुत अच्छा तरीका है। और हाथ भी अपन अपने संक्रमित नहीं हुए। तो सैनिटाइज़र का जहाँ तक टंटा है, कोई ज़रूरी नहीं है कि हम लोग अच्छा सैनिटाइज़र लाएं और ये जो मार्केट में अफवाह होगी भाई सैनिटाइज़र लाओ हर पाँच मिनट में हाथ धो लो, सर कोई मतलब नहीं। हम लोग दिन रात पेशेंट्स देख रहे हैं, दिन भर बैठे हैं, आपने देखा होगा मैं मास्क भी नहीं लगा रहा हूँ, हालांकि बहुत ये शेयर वाली बात नहीं है, बट इतना ज़रूर है कि ध्यान रखते हैं, कोई खांसी वाला मरीज अगर अपने को दिख रहा है तो मैं तुरंत उसमें उसको भी बोलता हूँ भैया अपना मास्क लो, और अपना तो पेशा है सर, मरीज़ हैं तो हम ही लोग ट्रीट करेंगे और कौन करेगा।
बिल्कुल सर। सर एक सवाल है जो कि थोड़ा सा हमारा जो सिलेबस है अभी का टॉपिक से उससे हटके है सर, कि सोशल मीडिया का ज़माना है सर, हर लोगों के पास मोबाइल फ़ोन अवेलेबल है, उसमें डाटा है, नेट है, नेट की सुविधा है, बस वहाँ से जानकारियाँ उपलब्ध करा लेती हैं। फिर वहाँ से सर जानकारी जो है वो ज्ञान जो है एक आधा अधूरा ज्ञान कहा जाए, और वो फेक भी हो सकता है, हकीकत भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर सर इस तरह के मामले में अफवाहें ही लोग जो है स्वीकार करते हैं। कोरोना को लेकर ही ऐसा अफवाह फैल गया कि नहीं हमारे जो मास्क हैं वो इतने कीमती होने चाहिए, किसी से मिलना नहीं है, किसी से बात नहीं करना, किसी से हैंडशेक नहीं करना है। तो लोग सर इस चीज़ को सोशल मीडिया के ज्ञान लेकर, सोशल मीडिया से ज्ञान अर्जित कर एक दूसरे से आज डिस्टेंस बनाकर चल रहे हैं। तो सर इसके लिए हम चाहेंगे कि एक जो हकीकत है वो बातें आप हमारे दर्शकों के और ख़ासकर चैनल के माध्यम से।
सर बिल्कुल सही कहा आपने, हम लोग भी कहते हैं इसको व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी और फेसबुक यूनिवर्सिटी का ज्ञान। हमारे पेशेंट आते हैं कई बार वो गूगल का ज्ञान हासिल करके देखिए अभी मैंने जस्ट कहा कि अगर खांसी आए अपने को तो अपने को जो तरीका है उससे खांसना है, हाथ ज़रूर सर धुलना है थोड़ी थोड़ी देर में, अब ये नहीं कि पाँच पाँच मिनट में, अगर घंटे दो घंटे में, और कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई स्पेशल सैनिटाइज़र ही होना चाहिए, आप नॉर्मल साबुन से बढ़िया से हाथ धुलेंगे उससे काम अपना चल जाएगा।
जी। तरीका, ये तरीका बढ़िया था।
मास्क की जहाँ तक बात है sir, N ninety five mask is not compulsory for this. आप एक सिंपल साधारण सा सर्जिकल मास्क भी इस्तेमाल कर सकते हैं कि देखिए मास्क से अपने को भी बेनिफिट है, सामने वाले को भी बेनिफिट है। अगर मैं कोरोना वायरस से पीड़ित हूँ, मैंने मास्क लगाया तो मैं ड्रॉपलेट्स नहीं फैलाऊंगा सर।
एक छोटा सा सवाल सर होगा, क्या कोरोना जो है सर वो जानलेवा है?
बिल्कुल सर, जानलेवा है, बट उसके सर्टेन कंडीशंस हैं। ये उनके लिए है जो ऑलरेडी ओल्ड एज में है सर। ओल्ड एज में बॉडी की इम्यूनिटी कॉम्प्रोमाइज्ड हो जाती है। कोई यदि डायबिटीज़ से ग्रस्त आदमी है, साठ साल पैंसठ साल का बुजुर्ग है, महिला है, उनको संभावना है डेथ होने की। या कोई कैंसर पेशेंट है जिसकी कीमोथेरेपी चल रही है, ऑलरेडी उसके बॉडी के इम्यून सिस्टम कॉम्प्रोमाइज्ड है, लो उस पर काम कर रहा है, उसमें भी चांसेस हैं कोरोना वायरस फेटल हो सकता है, मोर्टेलिटी अधिक है। देखिए एक चीज़ और, अभी से पहले ये कोरोना वायरस सर पुराना है, अभी तो इसका एक नया स्ट्रेन आया है। इससे पहले सार्स एपिडेमिक आया था या स्वाइन फ्लू आया था, इन सब की मोर्टेलिटी कोरोना वायरस से कहीं अधिक थी, दो परसेंट तीन परसेंट इस तरह की मोर्टेलिटी थी सर। बट कोरोना वायरस की mortality is almost point one two point two percent, हज़ार में से एक या दो। और ये भी वो होते हैं, आप जैसे अभी अपने सबसे ज़्यादा केस चाइना में है, उसके चाइना के बाहर ईरान चाहे Italy, maximum number of cases यहीं। और आप जब भी, भी उठाकर देखेंगे, इसके बारे में जानकारी हासिल करेंगे, तो जो लोगों की डेथ हुई है उनकी उम्र आप हमेशा अधिक पाएंगे। More than eighty percent of the people who have died because of corona virus are old aged. Old age में इम्यूनिटी को डायबिटिक हैं, कैंसर पेशेंट हैं या कुछ और भी कारण है, उनमें संभावना नॉर्मल हमारे आपके जैसे हेल्दी लोगों को इससे डरने और घबराने की ज़रूरत नहीं है, एकदम समाज में सिक्लूडेड होने की भी ज़रूरत नहीं। पर हाँ, यदि कोई केस आपके समाज में या आपके परिचित में कोरोना वायरस का पता चलता है, सरकार को निश्चित तौर पर इन्फॉर्म कीजिए। ये आपके परिवार के बेनिफिट के साथ साथ आपके समाज को भी बेनिफिट करेगा। कुछ नहीं है सर, दो हफ्ते अगर हम क्वारंटाइन में जाते हैं, दो हफ्ते अगर हमको सिक्लूड, तो ऐसा नहीं है कि हमें जेल में डाल दिया गया, हमें आपकी, आपके परिवार की सुरक्षा के लिए ये चीज़ कदम उठा रही है सरकार। इसलिए इससे डरने, घबराने, भागने की आवश्यकता नहीं है सर। ये बाकी पिछले जितने भी वायरल डिजीजेज हैं जो मोर्टेलिटी वाले, हाई मोर्टेलिटी वाले, ये उनमें से सबसे कम मजबूत है, लेस लीस्ट पोटेंट है।
सर ये एक सवाल है कि कोरोना वायरस को लेकर जो एक सबसे बड़ी चीज़ें सामने आ रही कि लोग चिकन जो है, मीट जो है, अंडा, यहाँ तक ये सब चीज़ें एक सब वगैरह खाने से वर्जित हैं, रु, रुक रहे हैं, सोच रहे हैं, यहाँ तक तो बहुत लोगों ने छोड़ ही दिया है सर।
सर मैं, आ, मैं एक बात अभी इससे पहले भी कही कि ये सिर्फ और सिर्फ ड्रॉपलेट्स के माध्यम से फैलता है। चिकन खाना, अंडा खाना, मटन खाना, इससे इसका कोई लेना देना नहीं है। आप मौज करके खाइए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है सर। तो डरना बिल्कुल नहीं है sir. Facebook university, WhatsApp university, इस पे आधा अधूरा ज्ञान बढ़ता है। हम और आप बुद्धिजीवी लोग हैं, हम लोग जानते हैं कि इसके पीछे ध्यान नहीं देना है।
बिल्कुल सर। तो हम आपको बता दें कि चीन के वुहान से शुरू हुआ कोरोना कोरोना वायरस के संक्रमण से दुनिया भर में कई हज़ार मौतें हो चुकी है और भारत में भी 200 से ज़्यादा मामले सामने आ चुके हैं। तो मेरे साथ थे आज doctor H I Farooq sir, जो ई एन टी विशेषज्ञ थे और इनके द्वारा जो दी गई जानकारी थी बहुत ही सटीक जानकारी थी। खासकर खांसते के समय जो इन्होंने बताया एक नया तरीका कि अपने हाथों को इस्तेमाल नहीं करना है, खासकर आप अगर फुल शर्ट पहने हुए हैं तो उनका इस्तेमाल करना है। ये बहुत अच्छा तरीका था और एक अच्छी जानकारी भी थी। और दूसरी बात जो इन्होंने कहा कि व्हाट्सएप और फेसबुक के द्वारा जो आप ज्ञान अर्जित करते हैं उनसे बचें। और मैं भी चाहूँगा कि आज जो है एच आई फारूक सर के साथ जो ये हमारा कोरोना वायरस को लेकर जो चर्चाएं थी आपको कैसा लगा, आप हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर हमें ज़रूर बताइएगा। मेरा नाम विकास कुमार सिंह है और कैमरा के पीछे सुमित राज मौजूद हैं। हमारा ये बातचीत video देखने के लिए आपका शुक्रिया।